हाई गाईज माई नेम इस चंसिकर वरोला और मेरा नंबर है 9899123008 और हम पढ़ रहे थे IS audit process और IS audit process में हम audit की process के बारे में पढ़ने लगे थे audit plan पर हम आ गे थे और हमने यह जाना थे कि normal audit की तरह ही यह भी audit होगा information system audit normal audit की तरह होगा लेकिन इसका basis premises ज्यादे emphasis risk management पर रहेग यानि कि दो चीजें control और रिस्क management जहां IS audit हो जाता है information system audit आता है computerized information system environment आ जाता है वहां risk बढ़ जाता है और हमें risk perspective से risk assessment करना पड़ेगा और risk perspective से basic premises जो होगा वो risk assessment का होगा कहां पर रिस्क है क्योंकि अगर एक बार software लगा दिया automated उसमें एक logarithm रखा हुआ और अगर वो software violate नहीं हो रहा है तो processing normal होगी 24 by 7 उसी efficiency के साथ processing होगी problem तब आएगी जब controls bypass कर दी जाएंगे तो controls और risk दो चीज़ बहुत important है information system audit में तो जब हम audit करते हैं तो audit जिससे में कर रहे होते हैं हमारे emphasis थोड़ा change हो जाता है यानि एक तरफ controls में होता है compliance procedure में हो जाता है और एक तरफ risk assessment में हो हम risk के बारे में सोचने लगते हैं और हमने थोड़ा सा अपनी knowledge refresh करने के लिए यह जाना था कि audit plan होता है audit plan का एक deliverable audit program होता है यानि audit plan जब बनेगा तो उसका deliverable कई चीज़ें होंगी audit plan में और उसमें से एक चीज़ होगी निकल कर जो आएगी वह होगी audit program audit program के अंदर जोच करें उसमें audit procedures described होंगी audit procedure substantive या compliance procedure होंगी substantive procedure, normal substantive procedure हो सकती है या analytical substantive procedures हो सकते हैं या चीज़ें पिंडाउन लास लेवल तक पिंडाउन होंगी तो यानि कि आप audit plan बनाओगे तो audit plan मैंने भूला था कि short term हो सकता है long term हो सकता है में प्लान है कुछ भी हो सकता है अब आप किसी organization में जाते हो महां audit करना सुरू करते हों बहुत सारे departments है internal audit आपने start किया तो आप यह decide करते हो तीन मेहने में हम यह यह चीज़ें audit करेंगे उसके बाद यह audit करेंगे यह department करेंगे उसके बाद यह department करेंगे पहले finance और HR ले लेंगे फिर admin लेंगे फिर उसके बाद अगली बार आएगा तो finance और सपोज सेल्स ले लेंगे इस तरी किसे हम अपना area बांट देते हैं अगर बहुत बड़ी बने का और इस बार के audit program में होगा कि हमें finance department और एक particular department का audit करना है उसके internal controls का audit करना है अब उसी के अनुसार audit strategy determine होगी audit strategy हम जब determine कर रहे होंगे या audit methodology या audit approach हम जब हम determine कर रहे होंगे तो audit procedures determine करेंगे और जब audit procedures हम determine कर लेंगे तो या तो substantive होंगे या compliance होगे और चुकि IT audit है तो जब उसका audit plan बन रहा होगा तो major emphasis compliance procedures में होगा लेकिन change भी हो सकता है मैंने बोला था audit plan dynamic है static नहीं है जहां IT आती हर चीज़ डाइनमिक हो जाती वैसे audit plan कभी static नहीं था लेकिन IT आने की वज़े से audit plan और डाइनमिक हो गया है तो कई जगे पर आप जाओगे compliance procedures apply करोगे controls लगाओगे और देखोगे controls violation हो रहे हैं तो आप substantive procedures पर चली जाओगे अगर आप strong controls हैं तो substantive procedure बहुत कम apply करोगे उसके बाद हमने audit plan पढ़ना चालू किया था और उसमें हमने यह जाना था कि audit plan में क्यों planning क्यों important है पहले पहले भी important थी पहले भी audit plan बनता था लेकिन अब massively important हो गई है और उसका एक reason यह है inherent risk बहुत बढ़ गया हमने यह जाना था यह तीन टाइप के risk होते है inherent control और detection risk nature change हो गया है inherent risk के बारे हमने थोड़ा सा जानगारी प्राप्ट की थी हमने यह जाना था कि कुछ risk होते है controls लगाने से पहले control लगाने से पहले उन risk को देखा जाता है और यह देखा जाता है कि क्या यह risk risk बढ़ा रहे हैं कि नी बढ़ा रहे हैं क्या यह चीज़ें risk बढ़ा रहे हैं कि नी बढ़ा रहे हैं और उन्हें inherent risk ले लिया जाता है, कह दिया जाता है, जैसे for example, एक गाड़ी 20 की suite में चल रही है, inherent risk 120 में जादे बढ़ जा गया, अब आप कहोगे, उसमें हमने controls लगा दिया, शुमाकर को बैठा दिया, गाड़ी बहुत बढ़िया है, वो माइनी नहीं रखता, inherent risk में वो माइ काम है, building cement की बनी है, risk काम है, अगर steel का कोई एक go down वगल लगा है, उसमें आग लगने की chances बिलकुल काम है, वह inherent risk बहुत काम है, अगर एक organization है, उसमें दो computers हैं, कोई internet का connection ही नहीं हो, inherent risk वहाँ काम है, लेकिन जैसे ही आप internet का connection रखते हो, inherent risk बढ़ जाता है, वो बात अलग ह कि firewall लगाओगे, दूसरी चीज़े लगाओगे, आप antivirus लगाओगे, intrusion detection system लगाओगे, लेकिन उसको हटा के बात होगी, तो basically planning की जरुवत क्यों पड़ी, बहुत जरुवत क्यों पड़ी, अब emphasis planning में बहुत जादे, कई बार क्या होता था, पहले क्या होता था, कुछ audit firm स साथ audit करने चले जाती, छोड़ी जोड़ी firm ऐसा गया गड़ती थी, लेकिन अब audit plan बहुत important हो गया है, क्यों important हो गया है, उसका reason यह है कि IS audit में inherent risk बढ़ गया है, और अच्छा plan होना बहुत जरुवी है, critical success factor जो है, अच्छा audit plan critical success factor में आता है, IT audit में, अगर IT audit के critical success factors की बात की जाएगी, तो अच्छा audit plan होना बहुत जरुवी है, जिसमें risk identified हो, particularly inherent risk identified हो, इसके अलावा planning से क्या होता है, planning से risk बता चलता है, risk से हमें बता जल जाता है, कौन सा बंदा है, जिसके पास उस area को audit करने के लिए skills है, तो यानि इस risk को हमारे skills के साथ match करते हैं, तो audit risk कम हो ज circumstances आ सकते हैं, unexpected findings हो सकते हैं, audit के time पर, वो change हो सकता है, audit plan, उसके अलावा हमने यह जाना था, audit plan हमें share करना चाहिए, करना पड़ सकता है, audit committee के साथ, या organization जिसके audit करने जाना है, उसके management के साथ, उसके अलावा हमने जाना था, कि audit plan बनाते वक्त हमें क्या है, business की knowledge होनी उसके अलावा हमने यह जाना था, documentation बहुत ज़रुई है, documentation होना, अगर मालने बीच में plan चेंज हो रहा है, unexpected finding वी, तो आपको पहला plan और बाद का plan documented होना चाहिए, क्यों changes आए, यह सारी चीज़े documented होनी चाहिए, तो documentation बहुत essential हो गया है, क्योंकि risk बहुत बढ़ गया है, अराम से काम करेगा, कर रहा होगा, computer जो है, अराम से logarithm के अनुसार काम कर रहा होगा, अचानक virus आ गया, सब कुछ गया हो गया, यानि organization का substratum wiped off हो गया, और उस time पर आप पर बड़े questions आएंगे, तो कहने का मतलब यह है, और risk बहुत बढ़ गया है, यह तो risk, risk का मतलब क्या हो जाए, और अचानक कुछ हो जाए का impact बहुत बढ़ गया है, पहले आपका manual आदमी काम किया करता था, आदमी काम करता था, तो कभी-कभी वो fraud उस level से जादे ही नहीं करता था, कि जस level से जादे पकड़ा जाए, उसकी सबसे पहले priority यह उती थी, कि fraud को किसी तरह से छुप है, एक चबरासी यह जाएगा और कुछ पैसे उपर नीचे कर देगा, तो पता ही नहीं है कि यह fraud, यह fraud कर रहा है, जगे-जगे छोटे-छोटे-छोटे fraud हुआ करते थे, और जो employee वो त्यार रहता था, जो fraud कर रहा होता था, employee मानुपड़ा organization में जो fraud कर रहता था, उसको छ इसके साथ या तो नहीं होता है, होता है तो drastic चीज़ें हो जाती है, और drastic चीज़ें होती है, तो उसे ठीक करने का एक, वो किसी भी limit तक जा सकती है, हो सकता है, bank है, सही तरीकी से data नहीं रखा है, पूरा centralized data भी wipe off हो जाएगा, उस समय auditor पर questions आ, banker questions आ सकते हैं, तो risk देखना बहुत important हो गया, छोटे-छोटे frauds देखना कम important हो गया, क्योंकि चीज़ें automated हो रही है, छोटे-छोटे frauds नहीं हो गया, होगा तो कहीं से virus आ गया, कोई किसी ने logarithm में problem हागी, जिब processing हो रही ही, तो सारी data की processing गड़बड़ होनी शुरू हो जाएगी, तो यानि कि आप audit को प्लान कर होगे, नॉर्मल तरीक से प्लान कर होगे, और आप क्या करते हो, जब planning करते हो तो preliminary review लेते हो, preliminary review लेना बहुत important है, क्योंकि उसी के basis पर planning की जाएगी, IES audit में आप risk देखोगे, उसी के नुसार आपका effort लगेगा, control strong है, कम है, substantive procedures भी कम लगाने हैं, फड़ा फट audit हो जाएगा, controls lax, lax हैं, तो आपको massive substantive procedures लगाने पढ़ेंगे, तो आपको यह देखना पढ़ेगा, कि degree of audit risk देखना पढ़ेगा, और वही audit effort की effectiveness और efficiency determine करेगा, जो critical factors हैं, वही हैं कि risk आपको देखना है, control environment देखना है, मतलब control environment देखा तो आपको पता चलिए, यह risk है, control, आपने environment देखा, environment देखकर business देखा, आपने उसकी technology देखी, उसके बाद आपको यह पता चलिए, इस level का risk है, और जिस level का risk है, उसी के नुसार आपने effort लगाना है, और उसी के नुसार आपने plan बनाना है, और फिर audit planning करोगे, फिर audit methodology, sorry, audit program उसी के नुसार बनाओगे, audit program बनाओगे तो आप उसी के नुसार audit methodology या audit strategy यूज़ करोगे, audit strategy आप यूज़ करोगे तो उसी के नुसार audit procedures यूज़ करोगे, जो कि substantive या compliance procedures हो सकते हैं, तो आप प्रिलिमिनरी रिव्यू करने के लिए जा रहे हो, प्रिलिमिनरी रिव्यू एक in-depth overview देखोगे, आप organization का, accounting system का, आप ये देखोगे कि कॉकिस टाइब की controls हैं, और ये critical factors हैं, प्रिलिमिनरी रिव्यू में, पहला है business की knowledge होना, business की knowledge में, आपको industry की knowledge होना बहुत ज़री है, business की knowledge होना बहुत ज़री है, उस particular business की, उसके अलावा, business का exposure का, exposure मतलब जहां पर से risk आ रहा है, मानने पड़ा है, एक company है, वो आपका completely online है, completely internet पर है, बहले ही lease line ली है, उसका exposure जादे होगा, अगर एक company है, वो transparency international है, वो transparency में believe करती है, उसका exposure काम होगा, एक drug बनाने वाली company है, वो पर दवाईयां बना रही है, उसका, दवाईयों को research कर रही है, तो वहाँ पर जो research है, वो confidential research है, उसका exposure जादे हो सकता है, particularly अगर वो networker में है तो, तो आप यह देखोगे, कि आप business की knowledge लोगे, उसके बाद यह देखोगे, risk areas कौन से है, उसके बाद यह देखोगे, कहीं ऐसा तो नहीं कि आपने outsourcing तो नहीं कर रखी है, अगर चीज़ें outsourced हैं, उसके बाद top level management को देखोगे, IT management को देखोगे, वो competent है कि नहीं है, IT management को देखोगे, competent है कि नहीं है, top management को भी देखोगे, competent है कि नहीं है, क्योंकि कई बार क्या होगा, top management competent नहीं होगा, IT management competent होगा लेकिन जो चीज़ परचेस कर रहा होगा, substandard परचेस कर रहा होगा IT department कुछ भी top management को कुछ भी कहानिया सुना कर कुछ काम कर रहा होगा IT management भी knowledgeable होना चाहिए, उसकी competence भी high होनी चाहिए, top management भी competence होना चाहिए उसके बाद organization का structure और setup आप देखोगे उसके बाद technology को understand कर होगा, आप यह देखोगे किस तरह का architecture है distributed architecture है या centralized architecture है मतलब कई जगे दोनी चीज़ें हो सकती है, जैसे banks में centralized database भी हो सकता है कई चीज़ें distributed भी हो सकती है तो technology architecture आप समझोगे, पहले तो आपने business समझा, फिर उसके बाद आपने technology समझी, उसमें technology architecture समझने से पहले आप यह देखोगे IT का rule कितना है, किसी company में IT बहुत कम है, एक दू computers पढ़े वें, और किसी company में organization-wide ERP है organization-wide चीज़ें काम हो रही है, document mail में ही चीज़ें रखी जा रही है तो आप यह देखोगे, IT में dependence क्या है, level of automation क्या है, business processes को देखोगे, level of automation देखोगे कौन-कौन से application वहाँ पर काम कर रहे है, network diagram देखोगे, physical or network, logical controls देखोगे, physical or logical network की connectivity देखोगे logical connectivity और physical connectivity दोनों अलग है, physically wire कैसे जा रहा है, या logically किस तरीकी से बना हुआ है वो, यह आप देखोगे उसके बाद क्या है कि, कई बार क्या होता है, कि extended enterprise architecture होता है, extended enterprise architecture का मतलब यह होता है, जैसे मारूती है मारूती के साथ, vendor के साथ भी उनका communication चल रहा होता है, मारूती है, vendor corporation है, मारूती के पास, अगर आपके कोई parts कम हुआ, automatically, एक reorder level तक आया, automatically order चले जाएगा, तो वहाँ पर vendor management modules होते है, customer management modules होते है, employee management modules होते है, और आज की date में, government भी automated होती जा रही है, तो extended enterprise architecture है कि नहीं है, extended enterprise architecture है, तो इसका मतलब organization में efficiency बढ़ रही है, लेकिन साथी साथ risk भी बढ़ रहा है, तो overall अगर यह कहा जाए कि technology की knowledge होना बहुत ज़रूरी है, यह जानना बहुत ज़रूरी कि क्या limitations है, क्या critical components है, और advantages क्या है, और just for example, email system है, email में authentication risk जादे होता है, कि दूसरा आदमी एक किसी वेक्ति की email ना पढ़ता है, कई बार क्या होता है, कि यह organization होता है, उसमें email सबके पास होता है, लेकिन जो उसका custodian होता है, email का custodian होता है, IT department, उसको सब समझना बहुत जरूरी है, business को समझना बहुत जरूरी है, internal control को समझना बहुत जरूरी है, initially आप organization में जाओगे हो एक limited level of compliance and substantive testing कर सकते हो, और उससे उसके internal controls को समझ सकते हो, legal considerations बहुत जरूरी है, auditing standards बहुत जरूरी है, आप वहाँ जाओगे तो आपको यह जानना बहुत ज़रूरी है कि कौन-कौन से laws इस industry में काम करते हैं जैसे bank में, bank की accounting बिल्कुल अलग होती है bank में अलग type के laws होते हैं, अलग type के regulatory frameworks होते हैं जो आपको, जो bank को follow करने पढ़ते हैं तो legal implications दोखोगे, audit work में legal implications क्या आ रहे हैं और उसके अलबा, जैसे mandatory standards है, accounting standards है, auditing assurance standards है, वो तो आपको follow करने हैं वो आपके institute ने आपको दी हैं तो कहने का मतलब यह है, planning के phase में, आप preliminary review करोगे, plan का बना रहे हो ना preliminary review, starting का review करोगे, उसमें business की knowledge लोगे, उसमें technology को understand करोगे, यह देखोगे क्या architecture है, centralized database, centralized है, distributed है, hybrid architecture है उसके बाद आप यह देखोगे, legal consideration क्या है, risk assessment, materiality देखोगे, कहां-कहां risk हो सकते हैं और उसी के नुसार, क्या material problem आ सकती है, जैसे for example, एक bank का centralized database है, वहाँ पर, वो बहुत ही material area है, क्योंकि वहाँ पर risk बहुत जाद है अगर वहाँ पर कुछ गड़ बढ़ी ही, तो bank पूरा का पूरा ख़तम हो सकता है तो जैसे की बोला, risk assessment में क्या होगा, आप risk को assess करोगे, उसी के नुसार acceptable risk क्या है, वो देखोगे क्योंकि management एक acceptable level of risk determine करेगा risk उससे नीचे नहीं हो सकता उससे नीचे, risk zero नहीं हो सकता auditor क्या देता है, वो reasonable assurance देता है, 100% assurance नहीं देता है उसी की तरह से audit risk zero नहीं हो सकता, organization का inherent risk zero नहीं हो सकता आप, sorry, organization का risk, inherent risk तो zero हो नहीं सकता organization का overall risk zero नहीं हो सकता वो zero नहीं किया जा सकता, कितने भी controls लगा लोगा एक acceptable level of risk हमें management को determine करना पड़ेगा तो management ने वो acceptable level of risk क्या determine किया उसी की तरह, उसी से क्या है, auditor audit करेगा वो audit procedures determine करेगा, उसके nature extent of timing देखेगा यानि के nature extent of timing क्या है, audit procedures क्या है, substantive या compliance substantive procedures है, तो वो इलकाएगा कितनी extent of checking होनी चाहिए, यह determine करेगा तो कहने का मतलब यह risk assessment बहुत important चीज है और risk assessment के time पर वो देखेगा, management ने acceptable level of risk क्या बता रखा है और acceptable level of risk determine करने के responsibility management की है फिर से बुल रहा हूँ, acceptable level of risk determine करने की responsibility management की हर area में, जैसे for example एक organization है, उसमें पचास server है उसमें कोई server ज्यादे important है, कोई server lesser important है अब वहाँ पर acceptable level of risk क्या होगा, यह management determine करेगा, हर server level पर, हर service level पर तो इस समराइज करते हैं फिर से, हमने यह बढ़ा था कि basically audit आप किसी भी organization में IT organization में particularly IT based organization, information system organization में IT audit करने जाओगे तो आप audit plan बनाओगे, audit plan का एक deliverable होता है audit program और उसी के साब से audit strategy बनती है और फिर उसी के अनुसार audit procedures determine करते हैं और substantive compliance procedure आप apply करते हो, audit procedures क्या होते हैं या तो substantive होंगे या compliance होंगे अब audit strategy भी हमने पढ़ी थी कई type की audit strategy होती है, system based approach होती है या audit strategy बोले, audit methodology बोले, audit approach बोले audit strategy कह सकते हो, audit methodology कह सकते हो, audit methodology कह सकते हो audit program बनाओगे तो उसके अंदर audit strategy होगी या methodology होगी या approach होगी तो उसमें कई टाइस system-based approach हो सकती है, transaction cycle approach हो सकती है, इसमें transaction cycle को आप check कर रहे होते हो, substantive approach हो सकती है, आप जा सकते हो, कह सकते हो भी या voucher निकालो हम उसको audit करना start करेंगे, directional testing हो सकती है, या risk-based approach हो सकती है अब अगर मालिया suppose आप planning कर रहे हो IT audit की, तो risk-based approach वहाँ पर जादे चलती है, क्योंकि वहाँ risk को को देखना पड़ता है आपको, वहाँ पर controls की testing करनी पड़ती है, पर फड़ से repeat कर रहा हूँ, audit plan बनाती हो, audit plan का एक deliverable होता है, audit program, audit plan medium term, short term, long term हो सकता है आपने audit plan बना लिया, उसके बाद audit program बनाओगे, उसका एक deliverable audit program होगा, audit planning में हमने यह जाना था कि preliminary review करोगे, अगर जबर पड़ी तो एक substantive testing करोगे, limited level की और फिर उसके बाद audit program बनाओगे, उसके बाद audit program के अंदर audit strategy होगी, audit strategy या audit methodology या audit approach होगी और उन में से एक approach है, risk based approach, risk based approach, IT audit में बहुत जादी use की जाती है अब आप risk based approach कर रहे हो, तो audit strategy के अंदर audit procedures होते हैं, और उसमें compliance procedure risk based approach में जादी use की जाती है compliance procedure का मतलब यहां, controls की testing जादे की जाती है, लेकिन substantive testing भी जरूत पड़ सकती है, अगर control सफिशिन नहीं है, तो substantive testing चालू करोगे controls हैं तो कोई बात नहीं, हमने पहली भी पड़ा था कि अगर artificially intelligent system हो जाए, AI आ जाए, तो आपको cable controls देखने की जरूत है, substantive तो चेक करने की जरूत ही नहीं है जितना system automated हो जाएगा, उतना control testing की जरूत पड़ती है, क्योंकि हम आप risk को determine करते हो आप, risk assessment करते हो, basic premises है, risk assessment risk management का chapter उसमें detail में ये समझाय हुआ है, लेकिन उसको हम summarize कर लेते है, risk based approach is the best approach in IS, CIS, computerized information system audit process, IS audit क्या होता है, information system का audit, वो computerized हो सकता है, non computerized हो सकता है, लेकिन CIS, computerized information system audit process, वो computerized होगी, वहापर risk based approach use कर रहा हो गया, अपने audit plan में आप जो approach ये strategy कर रहे होगे, वो risk based approach कर रहे होगे, तो risk based approach में सबसे पहले तो inventory create करोगे, information system की, उनको categorize करोगे, इसके बारे में detail में बढ़ेंगे, risk management के chapter में, तो आपने inventory बना दी, ये ये सारे हमारे assets हैं, आज ही date में गया है, ऐसे software आते हैं कि जो system में install करो, और automatically आपको पता चल जाए, कौन-कौन से hardware हैं, आपके पास कौन-कौन से software हैं, उसके बाद, आप ये देखोगे, कौन से system, critical functions को impact करते हैं, जैसे for example, आपका कोई critical system है, जैसे आपका bank का centralized database है, उसको real time operate करना बहुत जरूरी है, या कोई system है आपका, एक hospital का system, hospital में अगर मालिया, ICU में कोई system लगा हुआ है, उसे real time operate करना बहुत जरूरी है, अगर वो सही time operate नहीं करेगा, तो आदमी गया, उसी की तरह से अगर ATM है, या centralized database है bank का, उसको operate करना जरूरी है, क्योंकि अगर वो नहीं करेगा, तो पूरे इंडिया के operations, नहीं हो पाएंगे, पूरे इंडिया के ATM नहीं काम कर रहा हुआ, तो आप देखोगे, कोई एक particular system है, पहले तो आपने inventory create कर दी, systems की, आपने कहा कि assets की, IT assets की inventory create कर दी, आपने कहा ये IT के, ये IT के assets है, उसके बाद क्या है कि आप ये देखोगे, उन IT assets में कौन से critical है, अगर वो रुख जाएं, पैसे की हानी तो नहीं होगी, customer की हानी तो नहीं होगी, कई बार decision making की हानी तो नहीं होगी, कई बार क्या होता उसके पास नहीं आई है, real time operate कर रहे हैं कि नहीं कर रहे हैं, तो basically आपको ये चीज़ देखकर, एक risk profile बनाना पड़ेगा, और फिर ये देखना पड़ेगा, सबसे critical कौन सा है, सबसे ज़्यादे risk prone कौन सा है, सबसे ज़्यादे impact कौन सा system देगा, severity of impact, कहीं कोई particular जैसे ATM है, अगर उसमें centralized database है, अगर उसमें data wipe off होगे तो पूरी company, पूरी bank बंद हो जाएगा, और उसी के basis पर आप audit की priority डिसाइड करोगी, क्या resource लगाने, क्या schedule होगी, क्या frequency, ये डिसाइड करोगी, तो इससे फिर से एक बार summarize करें, इन phases हम ये पढ़े थे, information system audit के phases, उसमें सबसे प्लाइनिंग करेंगे, नॉर्मल तरीके से audit planning, अगर आप traditional audit करते हो, वहाँ भी audit planning करते हो, यहाँ भी audit planning करोगी, लेकिन यहाँ पर audit planning बहुत important हो जाएगी, क्यों हो जाएगी, क्यों कि यहाँ पर क्या है, कि inherent risk बढ़ गया है, inherent risk के बारे में मैंने बताया था, risk तीन टाइ controls लगाने से पहले आप देखोगे, inherent risk को, अगर मालिया, suppose, एक गाड़ी 20 की speed में जारी है, और एक गाड़ी 120 की speed में जारी, inherent risk 120 में जाते है, तो चुकि यहाँ पर risk बढ़ जाता है, यहाँ पर nature change हो जाता है, तो इसलिए आपका emphasis risk में बहुत जादे होगा, और controls में बहुत ताकि सही आपनी को सही work allocation हो जाए, और इस phase में क्या हो गया, आप preliminary review करते हो, आप business की knowledge लेते हो, कि क्या organization है, क्या environment है, क्या environment है, उस business का knowledge लेते हो, उसके बाद आप यह देखते हो, business में किस type की technology है, क्या architecture यूज किया जा रहा है, क्या extended enterprise architecture तो नहीं है, company के अंदर ही ERP है, क उससे online communicate कर रहे हैं की नहीं कर रहे हैं, उसके बाद directive controls क्या है, policy, standard, guidelines और procedure क्या है, उसके बाद internal control system को आप understand करते हो, और उसके लिए अगर limited compliance और substantive testing करनी बढ़ते हैं, वो करते हो, आप organization में जाते हो, question पूछते हो, या substantive control testing करते हो, एक idea लेते हो, hire की पता करते हो, और उसी क basis पर preliminary review करते हो, आपको पता चल जाता है, hire की आप देखोगे, organization के बारे में आपको knowledge हो जाई, और basic questioning करोगे तो आपको organization के बारे में पता चल जाएगा, उसके बाद legal consideration देखते हो, कौन से laws यहाँ पर apply हो रहे हैं, वो देखते हो, उनके बारे में आपको knowledge होनी, grasp होनी बहु क्योंकि IS audit basically risk audit है, वैसे हर audit risk audit है, लेकिन IS audit risk audit की तरफ के बिल्कुल करीब है, वहाँ पर आप control testing कर रहे होते हो, इसके बाद हमने बढ़ा था कि audit plan होता है, audit plan का deliverable audit program होता है, यानि आप यह सारी चीजे करोगे और audit program create करोगे, audit program के अंदर audit strategy होती है, और एक strategy उसमें से risk based approach ह होती है, बहुत सारी strategies होती है, उसमें से एक strategy risk based approach होती है, जहाँ IT systems है, जहाँ IT systems जादे है, जहाँ पर CIS environment जादे है, computerized information system environment जादे है, वहां risk based approach अपलाऊँगे, risk based approach में क्या देखोगे, risk देखोगे, inventory, asset की inventory create करोगे, कौन से asset में सबसे ज़्यादे risk है, देखोगे, software और hardware inventory create करोगे, और इन में risk क्या है, यह देखोगे, risk किस terms में देखोगे, risk money के terms में देखोगे, material के terms में देख सकते हो, customer के terms में देख सकते हो, decision making के terms में देख सकते हो, real time operation के terms में देख सकते हो, यह देख सकते हो, कि अगर real time operation नहीं हुआ, तो कहीं तो impact किस-किस system कहा, क्या loss अगर अगर यह system काम नहीं कर रहा है ठीक तरीक से तो customers की problem क्या होगी material में क्या problem आएगी, money में क्या problem आईगी, decision making में क्या problem आईगी यानि कि stop management बैठा है, system काम नहीं कर रहा, उसके बात information नहीं आ रही है, वो decision नहीं ले पा रहा है, अब जैसे for example, एक plane है, plane में जो उसको पर pilot बैठा है, उसको computerized plane हो गए है, अगर pilot बैठा है और वो decision नहीं ले पा रहा है, कुछ split second pilot decision नहीं ले पाया, plane गया, तो वहाँ पर real time system बहुत important है, इसी तरीकी सा organization में कई जगे पर decision making बहुत जरूरी होती है, particularly stock market, stock market में ये समझ लो, आपके पास एक system है, आप broker हो, आपका system बैठ गया किसी reason से, वैसे तो आज की date में internet based system होते हैं, वो possible नहीं है, लेकिन थोड़ी दिर के लिए माल लो, कि आपक seconds, आप decision नहीं ले पा रहे हो, आपको घाटा हो गया, या जो फायदा होना चीए तो नहीं हुआ, customers ATM में आप जा रहे हो, ATM पैसा ही नहीं दे रहा है, उससे आप monetary loss हो गया, तो आपको ये समझना पड़ेगा, और इसी के अनुसार assets को prioritize करना पड़ेगा, और severity of impact समझना पड पड़ेगा, इसी के अनुसार अपने audit priority create करनी पड़ेगी, उसी के अनुसार resources लगाने पड़ेगा, audit scheduling करनी पड़ेगी, frequency of audit इसी के अनुसार करनी पड़ेगी, यानि किस system का कितना frequency से audit होगा, कई system से वहाँ पर continuous intermittent simulation लगाने पड़ेगे, यानि कि वहाँ पर एक separate module लगाना और उसके अगले chapter में पड़ेगे, उसमें detailed way में समझा हुआ है, तो कहने का मतलब यह है कि audit plan बना रहे है, audit plan में क्या है, audit plan का हम concept समझ रहे है, audit plan का concept क्या है, risk based, उसके बाद preliminary assessment कर रहे है, preliminary assessment में बहुत सारी चीज़े है, technology को समझना, business को समझना, laws को समझना, risk को समझना, materiality को समझना, और सबसे important, internal controls को समझना, क्योंकि IT audit is the audit of controls, primarily it is the audit of controls, या it is the audit of risk, risk और controls, दो चीज़ों को समझना बहुत जरूरी है, क्योंकि automated systems है, automated systems बीच-बीच में बिमानी नहीं करेंगे, आदमी की तरह मूड स्विंग्स नहीं आएंगे, आदमी की तरह अचानक उनकी requirement fraud करने की पैदा नहीं होगी, वहाँ पर controls violate हो रहे होंगे, या तो physical controls violate हो रहे होंगे, या logical controls violate हो रहे होंगे, उसके पीछे का आदमी या particular कोई virus हा रहा होगा, logically violate की जारी होंगी चीज़े, ज